नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राम और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कंप्यूटर क्या है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं और दुनिया में हो रहे बदलावों के साथ आगे चलना चाहते हैं तो आपके लिए कंप्यूटर के बारे में जानना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक हो जाता है। अगर आप एजुकेशन के फील्ड में हैं, अगर आप कहीं जॉब कर रहे हैं या अपने बिजनेस को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो आपके लिए कंप्यूटर की नॉलेज बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी और आवश्यक हो जाती है। वैसे तो कंप्यूटर को जानने के लिए ऑफलाइन ऑनलाइन बहुत सारी किताबें आपने पढ़ी होंगी या लोगों से इसके बारे में सुना होगा। ये वीडियो खासकर उन लोगों के लिए जिन्हें कंप्यूटर की बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है। जब आप कंप्यूटर के बारे में कहीं पढ़ने जाते हैं या किसी से पूछते हैं तो अक्सर आपसे एक सवाल ज़रूर पूछा जाता होगा कि कंप्यूटर क्या होता है। आज मैं आपको कंप्यूटर के बारे में बताऊंगा कि कंप्यूटर क्या होता है, इसका आविष्कार किसने किया और इसके फ़ायदे क्या-क्या हैं। तो चलिए सबसे पहले हम ये जानते हैं कि कंप्यूटर क्या है। कंप्यूटर बेसिकली आठ कैरेक्टर्स को मिलाकर बना है। सी यानी कॉमन ओनली, ओ यानी ऑपरेटिव, एम यानी मशीन, पी यानी पर्टिकुलरली, यू यानी यूज्ड फॉर, टी यानी टेक्निकल एंड ई यानी एजुकेशन, आर यानी रिसर्च। अगर इन सभी कैरेक्टर को एक साथ हम पढ़ेंगे तो बनता है common only operative machine particularly used for technical and education research. तो ये पूरा नाम को मिलाकर यानी कि इन आठ कैरेक्टर्स को मिलाकर जो नाम बनता है वो कहलाता है कंप्यूटर। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो डेटा को यूजर से लेके प्रोसेस करता है और एक डिजायर्ड आउटपुट देता है। उदाहरण के लिए आप कोहलू यानी कि गन्ने के जूस निकालने वाली मशीन को ले लीजिए। उस मशीन में जब गन्ने को डाला जाता है उसके बाद उस मशीन में प्रोसेस होती है और आखिर में जूस के रूप में आउटपुट हमें मिल जाता है। कंप्यूटर में भी यही होता है, यूजर के द्वारा इनपुट दिया जाता है, मशीन दिए हुए डेटा को प्रोसेस करती है और प्रोसेस के बाद जो आउटपुट मिलता है, जो मशीन प्रोसेस करने के काम को करती है उसे प्रोसेसर कहा जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि डेटा क्या होता है। डेटा कोई भी मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन हो सकती है, जैसे ऑडियो, वीडियो, टेक्स्ट, ईमेल इत्यादि। ये सारी चीज़ें डेटा ही होती है। अब जब आपसे कोई पूछे कि कंप्यूटर क्या होता है तो सबसे पहले आप उसे जवाब दें कि कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। ये इलेक्ट्रॉनिक मशीन एक प्रोसेसर से चलती है। इस प्रोसेसर को माइक्रो प्रोसेसर भी कहा जाता है। प्रोसेसर जिस डेटा को एक्सेप्ट करता है उसे इनपुट डिवाइस के जरिए एक्सेप्ट किया जाता है, जैसे कि कीबोर्ड हुआ, आपका माउस हो गया, स्कैनर हो गया, माइक हो गया इत्यादि। ये सारी चीज़ें इनपुट डिवाइस में आती है। आउटपुट डिवाइस के बारे में आप ज़रूर जानते होंगे, अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता देता हूं कि मॉनिटर, प्रिंटर, स्पीकर, प्लॉटर इत्यादि ये सभी आउटपुट डिवाइस होते हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इनपुट और आउटपुट के बीच में जो डेटा को प्रोसेस करने का काम करता है वो प्रोसेसर होता है। कंप्यूटर का सबसे ज़रूरी पार्ट होता है मेमोरी, क्योंकि बिना मेमोरी के कोई भी कंप्यूटर चल नहीं सकता। मेमोरी दो प्रकार की होती है, पहली है रैम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी, दूसरी है रोम यानी रीड ओनली मेमोरी। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि रैम यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी क्या होती है। जब भी आप अपना नया फ़ोन या कंप्यूटर खरीदते हैं तो आपके दोस्त रिश्तेदार ज़रूर पूछते होंगे कि आपके फ़ोन की रैम कितनी है, आपके कंप्यूटर में कितनी रैम है।
सबसे पहले आपको मैं ये बता देता हूँ कि रैम का पूरा नाम रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर रैम काम कैसे करती है। ये सवाल प्राय लोगों के दिमाग में अपने आप आ जाता है। जब हम किसी चीज़ के बारे में पढ़ते हैं तो अलग-अलग सवाल जो हैं वो हमारे मन में आते रहते हैं, तो उनके क्वेश्चन आप चाहें जब भी जहाँ भी पढ़ते हैं तो बीच में पूछ लिया करें, उससे आपका फ़ायदा है। तो मैं आपको बता देता हूँ, जब आप अपने कंप्यूटर या फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो वो या तो हार्ड डिस्क में या इंटरनल मेमोरी में सेव होती है, लेकिन जब आप उस एप्लीकेशन को चलाते हैं तो कुछ समय के लिए वो ऐप आपकी रैम में आ जाती है, ऐप या सॉफ्टवेयर जो भी है, और रैम उसे रन करने के लिए वर्किंग स्पेस देती है। आपने अक्सर देखा होगा कि जब आप अपने फ़ोन या कंप्यूटर में एक साथ बहुत सारे प्रोग्राम को रन कर देते हैं तो आपका जो सिस्टम है वो हैंग होने लगता है। इसकी यही वजह होती है कि आपके पास रैम कम होती है और प्रोग्राम उससे ज़्यादा रन कर दिए जाते हैं। इसलिए आज के इस समय में रैम की ज़्यादा आवश्यकता होती है। जितनी ज़्यादा रैम उतना ही पावरफुल आपका सिस्टम या आपका मोबाइल। अगर आप नया कंप्यूटर खरीदना चाहते हैं तो आप कम से कम आठ जी बी रैम का कंप्यूटर खरीदें। यही स्थिति फ़ोन की भी होती है। आज के समय में जितनी एप्लीकेशन आ रही हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा रैम का इस्तेमाल करती हैं, इसलिए फ़ोन भी आपको कम से कम छः से आठ जी बी वाला ही लेना चाहिए ताकि आप नई नई एप्लीकेशनों को आसानी से अपने फ़ोन पर रन करा सकें। ये मुझे लग रहा है ये जानकारी आपको बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बीच-बीच में मैं बहुत सारी ऐसी टेक्निकल जानकारी देता रहता हूँ। तो चलिए आइए जान लेते हैं कि रोम यानी कि रीड ओनली मेमोरी क्या होती है। रोम का पूरा नाम रीड ओनली मेमोरी होता है। इसका नाम उन लोगों ने ज़रूर सुना होगा जो सीधे मार्केट से सीडी यानी कि कॉम्पैक्ट डिस्क को खरीद कर लाते हैं। आजकल इसका प्रचलन बहुत कम हो गया, यानी कि डीवीडी या सीडी बहुत कम लोग चलाते हैं, इसकी जगह मेमोरी कार्ड ने ले लिया। उसके बारे में फिर कभी बात करेंगे। ये बात उन लोगों को ज़रूर पता होगी जो अपने सिस्टम में ऑपरेटिंग सिस्टम यानी विंडो को इंस्टॉल करते हैं। जब आप पहली बार ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं तो डिलीट या एफ टू दबाकर बी आई ओ एस का सेटअप ओपन किया जाता है। देखिए यहाँ पर थोड़ा बारीकी से समझते हैं। कंप्यूटर में दो प्रकार की मेमोरी होती है, एक प्राइमरी मेमोरी होती है, दूसरी सेकेंडरी मेमोरी होती है। रोम प्राइमरी मेमोरी का एक पार्ट है। ये मेमोरी नॉन वोलेटाइल मेमोरी होती है। नॉन वोलेटाइल मेमोरी वो होती है जिसमें लाइट जाने के बाद भी डेटा स्टोर रहता है। अगर आपने कंप्यूटर खरीद लिया है या खरीदना चाहते हैं तो आपको इसके बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए, अवश्य जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि जब भी आप खरीद लें उसके बाद आपके पास पछताने के सिवा कुछ नहीं रहता कि मैंने ये नहीं खरीदा वो नहीं खरीदा। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि कंप्यूटर पहली बार इस्तेमाल करने के लिए क्या-क्या ज़रूरी बातें होती हैं, क्या-क्या चीज़ें आवश्यक हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। कंप्यूटर को इस्तेमाल करने से पहले आपको कीबोर्ड की प्रत्येक की के बारे में पता होना चाहिए, किस की को किस जगह पर इस्तेमाल करना है। इसके अलावा आपको यह भी पता होना चाहिए कि आपको माउस किस प्रकार से इस्तेमाल करना है, और आपको यह भी पता होना चाहिए कि सीपीयू के बैक पैनल के वायरों को किस प्रकार से लगाना चाहिए, सीपीयू के वायरों को कैसे कनेक्ट करते हैं। इसके लिए आपको फिर किसी दिन अलग से वीडियो में ट्यूटोरियल के माध्यम से मैं आपको बता दूंगा।
और अगर आपको कुछ और चीज़ के बारे में भी जानना हो तो मुझे कमेंट करिए, मैं कमेंट का जवाब जरूर दूंगा और उससे रिलेटेड वीडियो भी बनाऊंगा। इसके अलावा आप कंप्यूटर में अलग से किसी और डिवाइस का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको उसके बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपको उन डिवाइसों के बारे में अच्छे से जानकारी नहीं होगी तो आप उन डिवाइसों का अच्छे से इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, अगर आपको कंप्यूटर से या टेक्निकल से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं उससे रिलेटेड वीडियो आपको जल्दी से प्रोवाइड कराऊंगा। एक बात मुझे अच्छे से पता है कि अब आपके मन में हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर यानी कि कंप्यूटर के इतिहास के बारे में जानने की उत्सुकता अवश्य उत्पन्न हो गई होगी, क्योंकि ये सवाल मेरे मन में भी कभी आया था। तो चलिए सबसे पहले इस जिज्ञासा को शांत करते हैं। तो जानते हैं कंप्यूटर के इतिहास के बारे में। और ये चीज़ें बहुत बारीकी से हमें समझ लेनी चाहिए, क्योंकि आज का समय विज्ञान का समय है और कंप्यूटर इंसान की ज़रूरत बन चुका है। इसलिए अगर आज के समय को कंप्यूटर का समय कहा जाए तो गलत नहीं होगा। आज हर क्षेत्र में कंप्यूटर ने अपनी उपयोगिता को सिद्ध किया हुआ है। इसके बावजूद बहुत सारे ऐसे पहलू हैं जिनसे आप और हम लोग बेखबर रहते हैं, क्योंकि जिन चीज़ों की ज़रूरत होती नहीं होती हम उन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते। अठारहवीं शताब्दी के समय में पूरी दुनिया तकनीक से बिल्कुल अनजान थी। इंसान जो अपनी आंखों से देखता था केवल उसी को सच मानता था। इसी बीच लंदन में पैदा हुए चार्ल्स बेबेज ने लोगों की सोच को बदलने का काम किया। चार्ल्स ने 14 जून सन 1922 में कंप्यूटर बनाने का दावा किया, लेकिन बहुत से इतिहासकार इस बात को सच नहीं मानते। माना जाता है कि चार्ल्स बेबेज मशीन बनाने में कामयाब रहे, लेकिन उस मशीन को पूरी तरह से नहीं बना पाए। शुरुआत में उन्होंने एक बहुत ही बड़े आकार की मशीन का आविष्कार किया। ये एक मशीन केवल गणना यानी कि गिनती कर सकती थी, पर यह नहीं बता सकती थी कि वो गणना ठीक है या नहीं। इसलिए बहुत से विशेषज्ञों का कंप्यूटर के आविष्कार को लेकर अलग-अलग मत है। इस आविष्कार के बाद लोगों को इस तकनीक को जानने और समझने की दिलचस्पी जगने लगी। समय के साथ-साथ बहुत सारी चीज़ों में बदलाव आया और लोग इस बात को बिल्कुल उम्मीद नहीं करते थे कि कंप्यूटर जैसी चीज़ कोई हो भी सकती है। तकनीक के युग में सबसे बड़ा दिन तब आया जब जर्मनी के वैज्ञानिक कोनराड जूस ने प्रोग्रामिंग कंप्यूटर का आविष्कार कर दिया। ये समय था सन 1936 से लेकर 1938 के बीच का। ये आविष्कार इसलिए भी ज़्यादा ज़रूरी था क्योंकि उन्होंने सबसे पहले प्रोग्रामिंग कंप्यूटर का आविष्कार किया था। चार्ल्स बेबेज की मशीन काफ़ी हद तक इंसानी दिमाग पर निर्भर करती थी, लेकिन कोनराड का कंप्यूटर खुद प्रोग्रामिंग से चलता था। कोनराड ने इस कंप्यूटर को जो नाम दिया था वो था जेड वन। कोनराड जूल्स के आविष्कार के बाद यूरोपियन देश में एक नई क्रांति की शुरुआत हो गई। कंप्यूटर के आविष्कार ने बहुत सारे लोगों को प्रभावित किया। ये हजारों लोगों के काम को अकेला ही कर सकता था। जिन कामों को करने के लिए पहले बहुत ज़्यादा समय लगता था वो काम कुछ ही समय में होने लगे, इसलिए लोग कंप्यूटर की तरफ और भी ज़्यादा आकर्षित होने लगे। इसके बाद जे प्रेसपर एकर्ट ने पूरी दुनिया को इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर दिया। ये कंप्यूटर पूरी तरह से डिजिटल था। सबसे बड़ी बात यह थी कि इसके आविष्कार के बाद नए नए डिजिटल आविष्कार होने लगे। इन्होंने कंप्यूटर की खोज सन 1946 में की थी। इन्होंने इस कंप्यूटर की खोज अपने प्रोफेसर जॉन मैकली के साथ मिलकर की। दोनों ने इस खोज के बाद इसे पेटेंट करा दिया। इन दोनों ने इस कंप्यूटर को ई एन आई ए सी नाम दिया, जिसका पूरा नाम electronic numerical integrator and computer है। इनके आविष्कार के बाद कंप्यूटर को एक नई पहचान मिल गई और इससे प्रभावित होकर यूएस आर्मी ने इसे जनसंख्या की गणना के लिए इस्तेमाल किया था। अब आपके मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि कंप्यूटर बनाने वाली सबसे पहली कंपनी कौन सी थी, तो आइए अब जानते हैं फर्स्ट कंप्यूटर कंपनी यानी कि पहली कंप्यूटर कंपनी के बारे में।
दुनिया के लोगों ने जिस मशीन के बारे में कभी सोचा नहीं था उसका यानी कि कंप्यूटर का आविष्कार हो चुका था। इसके आविष्कार के बाद सबसे बड़ी चुनौती इसको बनाने की थी। इसमें सबसे मुश्किल काम यह था कि इसको बनाने का पूरा फार्मूला किस कंपनी को दिया जाए और उस फार्मूले के जरिए कई कंप्यूटर तैयार किए जाए। दोनों ने ही ऐसा करना बिल्कुल सही नहीं समझा और दोनों ने मिलकर अब एक साथ कंपनी खोलने का मन बना लिया और कंप्यूटर बनाने की शुरुआत की। इस कंपनी का नाम ईसीसी यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल कंपनी रखा गया। यही दुनिया की सबसे पहली कंप्यूटर कंपनी थी। हालांकि बाद में दोनों ने कंपनी का नाम बदलकर अपने नाम पर कर लिया। डिजिटल कंप्यूटर के आविष्कार के बाद इन्होंने कंप्यूटर की दुनिया में लगभग पिचासी यानी कि 85 और अलग-अलग आविष्कार किए, जिनको उन्होंने अपने नाम से पेटेंट करा दिया। विज्ञान के क्षेत्र में उनके योगदान को देखते हुए सन 1968 में नेशनल मेडल ऑफ साइंस से सम्मानित किया गया। समय के साथ साथ कंप्यूटर की डिमांड बढ़ती गई और आज ये हमारे जीवन का अभिन्न अंग बन चुका है, यानी कि हिस्सा बन चुका है। अब बात करते हैं यूजेज ऑफ कंप्यूटर की कि आप कंप्यूटर को कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है। तो कंप्यूटर का इस्तेमाल मनोरंजन के क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा किया जा रहा है। जैसे अगर कोई नई फिल्म बनती है तो उसकी एडिटिंग कंप्यूटर के माध्यम से की जाती है। इसके बाद कंप्यूटर का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल एजुकेशन के क्षेत्र में किया जा रहा है। जैसे मान लीजिए कि अगर आपको घर बैठकर कोई क्लास लेनी हो तो आप कंप्यूटर के माध्यम से आसानी से ले सकते हैं। आप लोग अक्सर बैंक जाते होंगे, वहां आपने देखा होगा कि आज बैंक में जो भी काम होते हैं वो लगभग कंप्यूटर के माध्यम से ही होते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। इसके अलावा कंप्यूटर का उपयोग साइंटिस्ट रिसर्च के लिए भी करते हैं और आज जितनी भी कंपनियां हैं, फिर वो चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, सभी में कंप्यूटर के द्वारा ही काम किया जाता है। तो आशा करता हूँ मेरा आज का ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो जाते जाते लाइक करें, शेयर करें। अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे दिए गए लाल बटन पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें, जिससे कि मेरे द्वारा दिए गए लेटेस्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching Hindi tech info.